बच्चियों, योगिक विच इक तों वद किसम दे तत्थ हुन्दिहान, मान लओ किसे योगिक विच इक तत्थ E1 अते दूज्या तत्थ E2 हैं, इना दोमा तत्थां दी आपसी स्योजक्ता हुवेगी। मान लओ E1 तत्थ दी स्योजक्ता X है अते E2 तत्थ दी स्योजक्ता Y हैं, हुन तत्थां दी स्योजक्ता नूँ क्रॉस करके अनू सूतर लिख दे हां, इस दा पाव साढ़े कोड सूतर E1Y E2X आवेगा, आव इसनू इक उदारन नाळ समझ दे हां, मान लओ असी कार्बन डायोक्साइड योगिक दा सूतर लिखना चौन दे हां, जिमें तुसी पहला पढ़ चुक्के हो, सानू सूतर लिखन लई, योगिक विचले तत्थां दे संकेत अते स्योजक्ता पता हुनी चाहिदी हैं, कार्बन डायोक्साइड योगिक कार्बन अते ऑक्सिजन तों बढ़िया है, कार्बन दा संकेत सी अते संयोजक्ता चाहर हुनी है, क्रोस करंतों बाद सानू प्रापत हुन्दा है, C2O4, इसनू सर्ल रूप विच बदलन लई, उपलिपी नू दो नाड़ पाक करते हां, अते सानू प्रापत हुन्दा है, C2O2, जो की कार्बन डायोक्साइड योगिक दा सर्ल सूतर है, आओ एक होर उदारण देखिए, हुन असी हाइड्रोजन सल्फाइड योगिक दा सूतर पता करते हां, Hydrogen Sulfide Hydrogen अते Sulfur तक्ता दा योगिक है Hydrogen दा संकेत H अते सन्योजक्ता इक है Sulfur दा संकेत S अते सन्योजक्ता दो है क्रोस करन्तों बाद प्रापत हुंदा है H2S1 जा H2S जो के हाइड्रोजन सेलफाइड दा सर्ल सूतर है सो बच्चियों इस तरीके नार असी योगिकां दे सर्ल सूतर लिख सकते हाँ